नमस्कार, मैं हूं रोहित खन्ना और आप देख रहे हैं हमारा चैनल property updates. और property updates में आज आपको मैं एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी दिखाने वाला हूं। बहुत अच्छी इसलिए क्योंकि मुझे भी अक्सर ऐसी प्रॉपर्टीज़ पसंद आती हैं। कारण पता क्या है, फ्लैट्स तो बहुत सारे बने हुए हैं, अगर आपकी लोकेशन अच्छी ना हो तो मज़ा नहीं आता। तो लोकेशन क्या है, सबसे पहले तो वो समझ लें मैं आज खड़ा कहाँ हूँ। मैं खड़ा हूँ Sector 127 Mohali में। कहाँ पे? गिलको में। वेरी फेमस, आपने सुना होगा। और लोकेशन आपको ज़्यादा अच्छी तरह समझ आ जाएगी कि मैं कौन से फ्लैट्स दिखाने वाला हूँ। ये सामने बिल्कुल गिलको इंटरनेशनल स्कूल है। आप देख सकते हैं कि जब इतनी नियर बाय है स्कूल तो लोकेशन आप लगभग समझ गए होंगे, खासकर वो लोग जो यहाँ पे आसपास रहते हैं, यहाँ से कभी गुजरे होंगे। चलिए फ्लैट्स की बात भी करूँगा, पहले ये भी देख लीजिए कि आसपास सारी कमर्शियल मार्केट भी यहाँ पर बनी हुई है, वो भी आपको एट डोर स्टेप सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और कनेक्टिविटी की बात करूं तो मैं चंद कदम I think 300-400 metre जाऊंगा तो लांडरा रोड पे पहुंच जाऊंगा और हार्डली 1-1.5 किलोमीटर जाऊंगा तो मैं नेशनल हाईवे पे पहुंच जाऊंगा। लोकेशन अच्छी है, लॉक टाइल्स की रोड है, pioneer homes हैं, 3 bhk flat है, Area 120 gaj है। मैंने आपको कनेक्टिविटी इसलिए बता दी क्योंकि लोगों को ये बड़ा टेंशन रहता है कि कोविड के बाद से एक आदत पड़ गई है घर में रहने की, work from home, study from home. अब जब वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी कुछ दिनों में तो आपको लगेगा यार बच्चे को स्कूल छोड़ने कौन जाए, कोई ज़रूरत नहीं है, डोर स्टेप पे आपके इंटरनेशनल स्कूल है। यार मार्केट कौन जाए, कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी डोर स्टेप पे मार्केट है। और कनेक्टिविटी की बात करूं तो लांडरा रोड का आपको पता ही है, सबवे से लेके पिज़्ज़ा हट से लेके डोमिनोज से लेके हर ब्रांड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और इन इटसेल्फ गिलको की जो मार्केट है वहाँ पे भी आपको सारे तरह के ब्रांड्स और सारी तरह की चीज़ें मिल रही हैं। तो कुल मिला के मैं कहूँ तो ऐसी प्रॉपर्टी अक्सर जो है लोग ढूंढते हैं, चाहते हैं, उन्हें लगता है कि नहीं यार मुझे भी कहीं ऐसा एक फ़्लैट मिल जाए। तो मैं आपको G+2 की कंस्ट्रक्शन में बना हुआ वही फ्लैट दिखाने वाला हूँ। कनेक्टिविटी समझा दी ताकि आपको अच्छे लगे। अब मैं आपको फ्लैट के अंदर लेके चल रहा हूँ, आइए देखते हैं फ्लैट कैसा लगता है अंदर से। चलिए फ्लैट में भी ऊपर पहुंच चुका हूं और जब मैं अंदर जा रहा था तो सडनली मेरी नज़र दीवार पे पड़ी, जो अक्सर बाहर आम दीवारें होती हैं। यहाँ पे ये जो welcome wall है ये भी विद टाइल्स बहुत अच्छी बनाई गई है ताकि इसकी जो खूबसूरती है फ्लैट की वो ख़राब ना हो।
तो आइए इसमें एंटर करते हैं। 120 गज का ये 3 BHK आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। और अभी जस्ट क्योंकि फ्लैट रेडी हुआ है तो इसमें बहुत सारा सामान नहीं रखा है। तो ये आपका एंट्रेंस पे जो है वो ड्राइंग डाइनिंग है। अब जैसे आपको दिख रहा है, मुझे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि क्या है क्या नहीं है। जो नहीं होगा वो आपको बता दूंगा क्या नहीं मिलने वाला है। फिलहाल आपको ये ऐसे ही मिलने वाला है एज it is, बिल्कुल ठीक सामने। जब यहाँ पे आप एक यू शेप में सोफ़ा सेट लगा सकते हैं या अगर आप एल शेप में लगा के एक छोटा सा 4 सीटर डाइनिंग टेबल रख लेंगे। उसके बाद टीवी पैनल जो आपको दिख रहा है एज it is आपको मिलने वाला है। ड्राइंग डाइनिंग है डेफिनेटली, और डाइनिंग का मैंने बताया है तो किचन भी बताऊंगा। और the best part is that कि किचन कवर्ड है। हमारे कहा जाता है कि स्त्री, धन और जो खाना है वो हमेशा पर्दे में होना चाहिए, तो ये पर्दा है, अच्छी बात है। आजकल ओपन किचन का ज़माना ज़रूर है, लेकिन ज़रूरी नहीं है जो ज़माना कर रहा है वो ठीक ही हो। तो ये किचन है, कवर्ड किचन, बहुत अच्छे तरीके से आप अपनी प्राइवेसी से अगर गेस्ट आ भी जाएं तो आराम से काम कर सकते हैं। तो ये जो एक एल शेप में किचन है, यहाँ पे आपको चिमनी के लिए स्पेस दिया गया है। Modular kitchen as it is आपको मिलने वाली है, मिक्स एंड मैच करके बनाई गई है। बाहर की ओर विंडो भी है, 2 सिंक आपको दिए गए हैं। मतलब कुल मिला के मैं इसे कहूँगा एक स्पेशियस अच्छी किचन है जहाँ पे आप मूव करते हुए आराम से काम कर सकते हैं। चलिए अब बारी आपको बेडरूम्स दिखाने की। तो सबसे पहले मैं आपको जो फ्रंट में जो आपको बेडरूम है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, आइए मेरे साथ। बेडरूम नंबर 1, यहाँ पे रोशनी कितनी ज़्यादा है आप समझ गए होंगे कि दिन में भी आपको लाइट जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये फ्रंटल है बिल्कुल, बालकनी इसके साथ अटैच्ड है और बालकनी भी बहुत खुली एकदम। यहाँ पे आप मुझे लगता है 2-3 चेयर्स लगा सकते हैं बहुत आराम से, उस साइड भी लगा सकते हैं। और ये आपका व्यू जो है यहाँ पे आएगा। तो ये बालकनी अटैच्ड है इस बेडरूम के साथ। और Wardrobe जो उन्होंने दिया है बहुत सुंदर तरीके से, जैसे आजकल विलाज और बड़ी कोठियों में सिस्टम है कि अंदर की ओर एक सीक्रेसी से प्राइवेटली एक Wardrobe के लिए एक अलग से जगह दी जाती है बेडरूम से हट के, वो यहाँ पे दी गई है। Wardrobe आपको एज it is मिलने वाला है, ये एक अच्छी बात है। ये आपका ड्रेसिंग एरिया भी बन जाएगा, यहाँ पे आप मेकअप वेकअप करके एकदम अपना सेट सारा मसला कर सकते हैं। और ये आ गया आपका अटैच वॉशरूम। वॉशरूम के भी जो प्लस पॉइंट्स आपको बता देता हूँ कि पूरी तरह से ब्रांडेड फिटिंग्स हैं, टाइल्स ऊपर तक लगाई गई हैं ताकि सीलन की बाद में कोई दिक्कत आए ही ना। तो बहुत अच्छे तरीके से कंस्ट्रक्शन की गई है, सोच समझ के की गई है। टीवी पैनल आपको एज it is ये जो बना हुआ है ये मिलने वाला है। मूवेबल आइटम्स नहीं होती हैं, तो कहीं आपको बेड या कुछ नजर आए तो इसका मतलब वो इंक्लूड नहीं है, क्योंकि ये सेमी फर्निश्ड होता है। चलिए बेडरूम नंबर 2 की ओर मैं जा रहा हूँ। और किचन क्योंकि रास्ते में आई है तो एक चीज़ आपको बता दूँ कि आजकल सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से अक्सर हम कहते हैं यार कि सिलेंडर ना घर के अंदर नहीं होना चाहिए था, एंड डेफिनेटली यहाँ भी नहीं है। आपकी किचन ज़रूर यहाँ पे है, लेकिन सिलेंडर जहाँ बालकनी में मैं गया था वहाँ पे गैस पाइपलाइन के लिए कनेक्शन दिया गया है, आप वहाँ पे रख सकते हैं, तो दिक्कत आपको आने वाली नहीं है।
चलिए बेडरूम नंबर 2 की ओर हम बढ़ चलें और ये बेडरूम नंबर 2 है। यहाँ पे भी Wardrobe जैसे आपको दिख रहा है बहुत सुंदर स्लाइडिंग बनाया गया है ताकि ज़्यादा जगह भी ना घिरी। ये स्लाइडिंग Wardrobe है, बहुत स्पेशियस है, एम्पल स्पेस है और ऊपर भी काफ़ी स्पेस ओपन रखी है इन्होंने। कुछ भी अगर आप चीज़ें वगैरह रखना चाहें तो आप आराम से रख सकते हैं। एंड then attach washroom, और इसमें भी बिल्कुल ऊपर तक टाइल्स लगाई गई हैं। ये सबसे अच्छी बात है क्योंकि वॉशरूम में अगर आप हाफ या कहते हैं ना पौना कवर करके टाइल्स लगा दी, वो ऊपर वाला हिस्सा हमेशा गंदा लगता रहता है। And this is your washing area. इसकी एंट्री यहाँ से है, इस बेडरूम से। ये आपका वॉशिंग एरिया है, ठीक है। आपके मुताबिक 120 गज में 3 BHK में वॉशिंग एरिया की स्पेशियस है। यहाँ पे आपकी वॉशिंग मशीन फिट हो जाएगी, यानी कि आपके वॉशरूम्स जो हैं वो पूरी तरह से फ्री रहेंगे। मैश डोर हर जगह दिया गया है, ये अच्छी बात है क्योंकि अक्सर हम क्योंकि जिस एरिया में रहते हैं हमें उस हिसाब से चलना पड़ता है। क्योंकि हम पंजाब में हैं, यहाँ पे सर्दी और गर्मी दोनों तरह का मौसम आता है, तो कई बार जब गर्मियाँ आ जाती हैं तो हमें लगता है यार दरवाज़ा खोल लिया जाए, और जब हम दरवाज़ा खोलते हैं लगता है यार मच्छर अंदर आ जाएंगे, फिर मैश डोर की प्रॉब्लम वो बिल्डर प्रोवाइड करवाता नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको मैश डोर प्रोवाइड करवाए गए हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। चलिए बेडरूम नंबर 3, और बेडरूम नंबर 3 भी क्वाइट स्पेशियस। यहाँ पे भी आपको एज it is wardrobe मिल रहा है, ये भी एक अच्छी बात है। अटैच वॉशरूम, अगेन ऊपर तक टाइल्स और एक बहुत बड़ा विंडो वेंटिलेशन के लिए और सनलाइट के लिए। तो कुल मिला के अगर मैं कहूँ तो सारी चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पे मिल रही हैं। 3 BHK है, लोकेशन बहुत अच्छी है और कनेक्टिविटी बड़ी अच्छी है, स्कूल डोर स्टेप पे है, मार्केट है, अच्छी कंस्ट्रक्शन है, Wardrobe बीच में मिल रहा है, सभी चीज़ें मिल रही हैं। और ये एक पैकेज ही होता है क्योंकि कुछ फ्लैट्स मैं कवर करने जाता हूँ, कई बार मुझे लोकेशन बड़ी अच्छी लगती है पर मैं देखता हूँ यार फ्लैट का देख के मज़ा नहीं आया। कई बार मुझे फ्लैट बड़े अच्छे लग जाते हैं लेकिन मुझे लगता है यार लोकेशन तो अच्छी नहीं है, फिर इतना बाहर जाना पड़ेगा। पर यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि क्योंकि मीडियम क्लास फैमिलीज़ में आज भी हमें लगता है सबके पास अपनी कन्वीनियंस नहीं होती है, बच्चों को स्कूल कॉलेज जाना है या फिर घर में जो लेडीज़ हैं उनको मार्केट जाना है तो उसके लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करना है, ऑटो लेना है आपको, बिल्कुल डोर स्टेप पे आप चल के बाहर गए, हर 2 मिनट में वहाँ कोई ना कोई ऑटो आ रहा है, सरकारी बसेस यहाँ से जाती हैं। और एक बड़ी बात, स्कूल की बात तो मैंने कर दी, हायर स्टडीज़ के लिए आपको कहाँ जाना है, कॉलेज यूनिवर्सिटी में। तो ये लांडरा रोड की पूरी बेल्ट जो है ये एक एजुकेशन बेल्ट के रूप में डेवलप हुई है। यहाँ पे चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से लेके एमिटी से लेके अशोका तक तमाम तरीके की यूनिवर्सिटीज़ भी हैं। तो कुल मिला के इस फ्लैट को मैं एक अच्छा पैकेज कहूँगा। रेजिडेंशियल एरिया पूरी तरह से बसा हुआ है, गिलको अपने आप में एक ब्रांड है, वहाँ पे ये एग्जिस्ट करता है, तो डेफिनेटली आपको इस प्रॉपर्टी को देखने आना चाहिए। तो आप कुछ ऐसा देख रहे थे, हाँ प्राइस रेंज की बात कर दूँ पता नहीं क्यों भूलने लगा हूँ आजकल आपको प्राइस बताना मैं, लेकिन आप लोग नीचे लिख देते हो ना कमेंट में, अरे कैसे भूल गए थे प्राइस बताना, तो अब मेरे को स्टोर हो गया वो बात। तो 34.90, 34,90,000, क्योंकि ये G+2 है तो सबसे ऊपर 34.90, फिर 35.90 और ग्राउंड 36.90। ग्राउंड की बात करूं तो अक्सर हम ये भी कहते हैं यार पानी का पता नहीं क्या होगा। आपके सेपरेट वाटर टैंक्स तो हैं ही, नीचे इन्होंने सीढ़ी के नीचे एक 3000 लीटर का बहुत बड़ा टैंक बनाया है। वहाँ पे मोटर्स के लिए सबके लिए अलग जगह रखी है। आप चाहें इमरजेंसी में अगर कोई गेस्ट आ गए, पानी ख़त्म हो गया, तो आप वहाँ से भी सप्लाई ले सकते हैं। एक थॉटफुल प्रोसेस है, क्योंकि पहले जो लोग गलतियाँ करते आए हैं उन्हीं से सीख के हमने आगे बढ़ना होता है, तो बड़े थॉटफुल तरीके से बनाया गया है। आप लोग स्क्रीन पे नंबर लगातार देखते हैं, इस पर कॉल करें, क्वेरी करें, पूछें, सवाल पूछें अगर आपको कुछ मैं बताने से भूल गया हूँ तो। और अच्छा लगे तो डेफिनेटली आप विजिट करने आएँ। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रॉपर्टी ज़रूर पसंद आने वाली है, क्योंकि 34-35 लाख में तो कई 2 BHK मैं आपको दिखा चुका हूँ। तो ऐसे में अगर आपको 34.90 में 3 BHK मिल रहा है सेमी फर्निश्ड एक अच्छी लोकेशन में, तो why not, क्योंकि हमें छोटी छोटी कॉस्ट जोड़नी पड़ती हैं। अगर मान लीजिए आप कहीं और ले लें और बच्चे के स्कूल की बस 3000 रुपया महीना वो हो गया, फिर उसके बाद कहीं किसी को छोड़ने जाना है वो आप पेट्रोल एक्सपेंसेस लगा लो, आप अगर जोड़ लोगे ना तो आपकी डेली लिविंग में 5 से 10 हज़ार तो वैसे ही ऐड हो जाता है। और जब आप ऐसी लोकेशन पे आते हैं तो ये सारी चीज़ें सेव हो जाती हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, आप विजिट करने आएंगे और आपको आपके सपनों का आशियाना मिल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। और शुक्रिया इसलिए भी कि जितने अच्छे आप कमेंट्स करते हैं, जितना आप अप्रिशिएट करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में फिर वही जो मैं हर बार कहता हूँ, खुश रहें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। धन्यवाद।